दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब वीडियो में। तो लो दोस्तों, फाइनली मैंने आपकी फरमाइश पूरी कर दी और मैं अपने चैनल पे norse mythology लेके आ गया हूँ। तो चलिए बात करते हैं norse god odin के ऊपर। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि परमपिता odin कौन है। नॉर्स पौराणिक कथाओं में odin मुख्य देवता है। एक बेहद बुद्धिमान, एक आंख वाले बूढ़े व्यक्ति के रूप में वर्णित किया गया है। odin में अब तक की किसी भी देवता में से सबसे विविध विशेषताएं हैं और न केवल युद्ध की तैयारी के दौरान बुलाए जाने वाले देवता है, बल्कि कविता के देवता भी है। odin देवताओं के बीच महान जादूगर थे और रोनों से भी जुड़े थे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि odin की आंख किसने ली। उस कहानी में odin मीमर के वेल में अपनी आंख का बलिदान करने का विकल्प चुनता है। मीमर odin के चाचा थे, जो अपने ज्ञान और बुद्धिमत्ता के लिए जाने जाते थे। अपनी आंख का त्याग करके odin ने रैग्नारोक को रोकने के लिए ज्ञान प्राप्त किया और उसकी आंख संवेदनशील और अपने आप में एक चरित्र बन गई। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि odin के पिता कौन थे। बोरिनसन बोर, एसगार्ड के पूर्व राजा बुरी के पुत्र, odin के पिता और हेला थॉर के दादा और लोकी के दत्त दादा। जी हाँ दोस्तों, odin के पिता का नाम बोर बोरिनसन था। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि odin के पास क्या क्या शक्तियाँ हैं। odin एसगार्डियन देवता में से सबसे शक्तिशाली है। odin पावर या odin फोर्स नामक विशाल ऊर्जा का स्रोत उनके पास है। odin की शारीरिक क्षमताओं, जिसमें अलौकिक शक्ति 75 टन तक का वजन उठाना है, ड्यूरेबिलिटी और पूर्ण योजी शक्ति का शामिल है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि odin कैसे दिखते हैं। odin को एक लंबी दाढ़ी के साथ एक लंबे बूढ़े व्यक्ति के रूप में दर्शाया गया है और उनकी केवल एक आंख थी। उन्हें आमतौर पर एक चोला पहने दिखाया गया है और एक भाला पकड़े हुए चित्रित किया गया है। अब जानते हैं कि odin के पास क्या कमजोरी है। odin अपने बल को बनाए रखने के लिए उसे साल में एक बार odin स्लीप करना पड़ता है। ये तब होता है जब वो एक सप्ताह तक या उससे अधिक समय तक गहरी नींद लेता है और इस समय में नश्वर हो जाता है, इसलिए वो बहुत कमजोर हो जाता है। उसने दावा किया है कि प्यार उसके लिए एक कमजोरी है। परमपिता odin को किसने मारा? रैग्नारोक के दिन से बहुत पहले सब कुछ नियत था। सभी नॉर्स देवताओं ने रैग्नारोक को रोकने का प्रयास किया, क्योंकि वे जानते थे कि एक बार भविष्यवाणी के सच होने के बाद जिस महिमा में वो रह रहे थे उसका अंत हो जाएगा। ये जानते हुए कि बल्डोर की मृत्यु रैग्नारोक का पहला संकेत था, तो एसगार्ड की रानी फ्रिग ने ब्रह्मांड के चारों ओर यात्रा की ताकि सभी प्राणी को बल्दुर को नुकसान न पहुंचाने के लिए कहा जा सके। odin ने अंतिम लड़ाई के लिए सबसे कुलनीय योद्धाओं की एक सेना तैयार की। देवता ने तीन कुख्यात आंकड़ों को अलग करने की भी कोशिश की जो रैग्नारोक को ट्रिगर करते थे, Fenrir the wolf, Jormungandr the serpent और Hela the queen of death. लेकिन उन्होंने कितनी भी कोशिश की हो, आखिर जो आना था वो आ ही गया। एसगार्ड गार्डमैन की सबसे अवांछित खतरनाक आवाज एसगार्ड में हर बार जाग गई। अपने हथियार हथियाने के बाद वे रैग्नारोक की इस अंतिम लड़ाई के लिए तैयार थे। इस युद्ध में अपने शत्रुओं से मिले। थॉर और जोरमुगंदर ने एक दूसरे को मार डाला। लोकी और हेमडाल ने एक दूसरे को मार डाला। फ्रेयार विशाल सुरट के फायरिंग ब्लेड से हार गया और odin फेनरिर हुल्फ के तेज जबड़े के सामने गिर गया। यह फेनरिर था जिसने परमपिता odin को समाप्त कर दिया और साथ ही नॉर्स पैथियस की महिमा पर पूर्ण विराम लगा दिया। जीवित देवता विदर जो odin का पुत्र था, उसने अपने पिता की मृत्यु का बदला लिया और अंत में फेनरिर को मार डाला। कौन है odin की बीवी? फ्रिग एंड जॉर्ड odin की बीवियां है। odin को कितने बेटे थे? उनका वैसे कई बेटे थे, लेकिन उनके दो मेन बेटे, जो पहली बीवी फ्रिग से ब्लैडर और दूसरी बीवी जॉर्ड से थॉर, और उनका एक गोद लिया हुआ बेटा लोकी था। दोस्तों, आप सबको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और हाँ ये भी बताइए कि अगली वीडियो किसके ऊपर होनी चाहिए। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय।